Hello friend, welcome to ZONE TECH digital online platform. जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने एक नया प्रोग्राम चालू किया है जिसका नाम है BCTQ, जिसके अंतर्गत हम आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन कराते हैं। हर सब्जेक्ट के आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जो है यहाँ पर रिवाइज कराए जाते हैं, जिससे आपकी जो सब्जेक्ट है वो क्या हो सके, कंप्लीट रिवाइज हो सके। तो आज हम जो सब्जेक्ट लेकर आए हैं वो है आपकी मशीन। मशीन का पहला क्वेश्चन है, if the applied voltage to a transformer primary is increased by keeping the B by F ratio fix. आपसे क्या बोला गया है कि आपने एक ट्रांसफार्मर है जिसकी आपने applied voltage, if the applied voltage to a transformer primary is increased by keeping the B by F ratio fix, मतलब आपको B by F जो रेशो है, B by F ratio आपको क्या रखना है, फिक्स रखना है। किसको, वोल्टेज को इंक्रीज करके। Then the magnetizing current and the core loss. आपसे क्या पूछा गया है कि जो मैग्नेटाइजिंग करंट है और जो कोर लॉस है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्वेश्चन में जो दे रखा है हमें क्या कि फाई इज इक्वल टू क्या होता है आपका वी बाई एफ। ठीक है, अब आपसे क्या बोला गया है कि अगर आपको वोल्टेज इंक्रीज करना है, क्या increase by keeping the V by F ratio fix, मतलब अगर मैं वोल्टेज को इंक्रीज करता हूं तो वोल्टेज को इंक्रीज करके मुझे टोटल जो वी बाई एफ रेशो है उसको क्या रखना है, कांस्टेंट। तो इसके लिए मुझे एफ को भी क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। तो इसी के कारण मेरा ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। मतलब मुझे वोल्टेज को इंक्रीज करके V by F ratio क्या रखना है, कांस्टेंट। तो उसके लिए मुझे फ्रिक्वेंसी को भी क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज। तो ये चीज समझ में आई आपके। तो V by F ratio क्या हो गया, कांस्टेंट। अगर ये V by F ratio constant है, इसका मतलब फाई क्या हो गया मेरा, कांस्टेंट। और फाई अगर मेरा कांस्टेंट है तो क्या मुझे कोई भी मैग्नेटाइजिंग जो करंट है उसको इंक्रीज या डिक्रीज करना पड़ेगा, नहीं। मतलब मैग्नेटाइजिंग जो करंट है वो भी मेरी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट।
मैग्नेटाइजिंग करंट भी मेरी क्या हो गई, कांस्टेंट, क्योंकि यहाँ पर मेरा क्या आ गया, फ्लक्स कांस्टेंट आ गया। अगर ओनली ये बोलता कि मैंने वोल्टेज को अप्लाई किया है और उसको इंक्रीज किया है विदाउट कांस्टेंट, मतलब बी बाई एफ रेशो को मुझे कांस्टेंट नहीं रखना है, तब मैं बोल सकता था हाँ कि मेरा फ्लक्स क्या होगा, इंक्रीज। मतलब फ्लक्स अगर इंक्रीज हो रहा है तो ज़्यादा फ्लक्स फ्लो हो गया तो मुझे मैग्नेटाइजिंग करंट क्या करना पड़ेगा, कम। लेकिन अब यहाँ पर आपसे क्या बोला गया है कि वी बाई एफ रेशो आपका कांस्टेंट है, तो वी बाई एफ रेशो अगर कांस्टेंट है तो I am क्या हो गया मेरा, कांस्टेंट। तो मेरा I am तो क्या आ गया, कांस्टेंट। मैग्नेटाइजिंग जो करंट है वो तो मेरी क्या आ गई, कांस्टेंट। अब बात करते हैं हम कोर लॉस की। कोर लॉस की अगर हम बात करें, कोर लॉस आपके दो टाइप के होते हैं, एक तो हिस्टेरेसिस और एक आपका होता है एडी करंट। अगर हिस्टेरेसिस की बात करें, किसकी बात करें, हिस्टेरेसिस की अगर हम बात करें तो हमारा क्या होता है, K H into F into B की पावर एक्स, और इसके लिए मेरा क्या होता है, K E F square V square and T square. T क्या होती है यहाँ पर, थिकनेस। अब यहाँ पर आपसे क्या बोला गया है, V by F constant. V by F constant मतलब वी भी मेरा क्या है, कांस्टेंट, क्योंकि फाई बराबर वी ए। तो ये अगर कांस्टेंट है तो यहाँ पर ये और ये टर्म भी क्या हो गई मेरी, कांस्टेंट, और ये टर्म अगर कांस्टेंट हो गई मेरी तो यहाँ से पी एच मेरे पास क्या आएगा, के एच इंटू एफ और P E is equal to K E F square into T square. तो क्या अब मैं फ्रिक्वेंसी को क्या कर रहा हूं, मैं इंक्रीज कर रहा हूं? नहीं, क्योंकि फ्रिक्वेंसी मेरी इंक्रीज हो रही है। क्यों, क्यों मैंने फ्रिक्वेंसी को इंक्रीज किया था कि मुझे वी बाई एफ रेशो को क्या रखना है, कांस्टेंट। तो वी बाई एफ रेशो को कांस्टेंट रखने के लिए मुझे फ्रिक्वेंसी को क्या करना पड़ा, इंक्रीज। तो फ्रिक्वेंसी अगर इंक्रीज होती है इन द सेंस, मतलब यहाँ पर भी मेरी फ्रिक्वेंसी इंक्रीज हो गई और यहाँ पर भी मेरी फ्रिक्वेंसी इंक्रीज, तो दोनों में अगर फ्रिक्वेंसी इंक्रीज हो गई तो ओवरऑल मैं क्या बोल सकता हूँ कि मेरा जो कोर लॉस है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा, नहीं होगा। मतलब मेरा कोर लॉस तो क्या हो गया, इंक्रीज, और मेरी जो I am है वो क्या हो गई, कांस्टेंट। मतलब अगर मैं V by F ratio constant रखता हूं और वोल्टेज को इंक्रीज करता हूं तो मेरी मैग्नेटाइजिंग करंट तो क्या हो जाएगी, कांस्टेंट, और मेरा जो कोर लॉस है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज।
बात समझ में आई? इस तरह से हम इसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आपको वी बाई एफ रेशो, दो वी बाई एफ रेशो दे देगा, उसमें आप निकाल सकते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका ट्रांसफार्मर में, यहाँ से आपका 100% एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको ये कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ये रखना है कि फाई बराबर क्या होता है, वी बाई एफ। अब यहाँ पर आप चेंज करते जाओ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि अगर वोल्टेज को इंक्रीज करता है ओनली तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर वोल्टेज को इंक्रीज करके V by F ratio constant रखता है तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर एफ को इंक्रीज करता है तब क्या इफेक्ट पड़ेगा, एफ को डिक्रीज करता है तो क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कंडीशन आपकी बनती है इस टाइप के क्वेश्चन में। तो आपको मेनली क्या याद रखना है, ये स्ट्रक्चर फाइव बराबर क्या होता है, बी बाई एफ। और इसी से मेरे सारे जो कोर लॉस को और जो भी है मेरे magnetising current, core loss component सारे जो है यहाँ से क्लियर हो जाते हैं कि क्या इंक्रीज होगा क्या डिक्रीज होता है। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपसे क्या पूछा गया है कि for a P pole machine the relation between electrical and mechanical degree is. तो हमारा थीटा इलेक्ट्रिकल क्या होता है, P by two theta mechanical. तो theta electrical is equal to P by two theta mechanical. अब यहां से आपसे क्वेश्चन किस तरह से पूछ लिया जाएगा, मान लो आपसे पी की वैल्यू दे देगा, वो आपको पोल की वैल्यू दे देगा, आपको थीटा मैकेनिकल की वैल्यू आपको दे देगा, थीटा इलेक्ट्रिकल की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। इस तरह से आपसे इस न्यूमेरिकल पर काफी क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है कि जो आपका थीटा इलेक्ट्रिकल होता है वो इक्वल टू होता है P by two theta mechanical. The number of slip ring in a three phase synchronous motor will be, क्या बोल रहा है आपसे कि नंबर ऑफ स्लिप रिंग, आपसे क्या पूछा गया है स्लिप रिंग के बारे में कि कितनी स्लिप रिंग हम थ्री फेज सिंक्रोनस मोटर में यूज करते हैं। ठीक है, तो हम जो सिंक्रोनस मोटर है उसमें जो स्लिप रिंग यूज करते हैं वो कितनी यूज करते हैं, टू। कितनी यूज करते हैं हम स्लिप रिंग, टू। ठीक है, transformer will operate at maximum efficiency. आपसे क्या पूछा गया है कि मैक्सिमम एफिशिएंसी पे आपका ट्रांसफार्मर कब ऑपरेट होगा। Transformer will operate at maximum efficiency. तो मैक्सिमम एफिशिएंसी पे अगर ट्रांसफार्मर आपका ऑपरेट कब होगा, ये आपका एफिशिएंसी और ये होती है आपकी लोड करंट।
क्या होती है ये आपकी लोड करंट। अब हमारा जो ग्राफ बनता है वो किस तरह से बनता है, इस तरह से। इसमें यहाँ पे हमें क्या मिलती है, एफिशिएंसी मैक्सिमम। एफिशिएंसी मैक्सिमम हो गई है। तो इस केस में हमारा क्या होता है, जो कॉपर लॉस है इज इक्वल टू क्या होता है, कांस्टेंट लॉस। और इस केस में आपका क्या होता है, iron loss is greater than copper loss. और इस केस में आपका copper loss is greater than iron loss. यहाँ से आपका जो आई है इस केस में क्या हो जाएगा, copper loss divide by R. तो आपकी जो एफिशिएंसी होगी मैक्सिमम वो किस केस में मिलेगी आपको, कि कॉपर लॉस जो है वो किसके इक्वल हो जाए, कांस्टेंट लॉस के इक्वल। तो यहाँ पर हिस्टेरिसिस लॉस होगा नहीं आपका, एडी करंट होगा नहीं, कॉपर लॉस। तो जो कॉपर लॉस है वो कांस्टेंट लॉस या हम क्या बोल सकते हैं, आयरन लॉस। ठीक है, तो copper loss is equal to iron loss. तो हम बोल सकते हैं कि हमारी जो एफिशिएंसी है वो हमें क्या मिल रही है, मैक्सिमम। ठीक है, the back EMF of a synchronous motor, आपसे क्या पूछा गया है कि जो सिंक्रोनस मोटर है उसका बैक ईएमएफ किस पे डिपेंड करता है। यहां पर आपको क्या क्या दे रखा है, स्पीड, लोड, लोड एंगल या ऑल ऑफ द अबव। चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो आपको पता होगा कि हमारा जो बैक ईएमएफ होता है सिंक्रोनस मशीन की जब हम बात करते हैं तो यहां पर हम दो तरह के केस, तीन तरह के केस लेते हैं। एक तो ओवर एक्साइटेड, अंडर एक्साइटेड और एक होता है हमारा क्या, ओवर एक्साइटेडमेंट मतलब E E greater than V हो गया, और एक होता है हमारा under excited E less than V, और एक होता है मेरा ई बराबर बी। होता है नहीं होता? तो ये डिपेंड किस पे करता है कि कभी तो ई मेरा ग्रेटर देन वी हो जाता है, कभी जो ई की वैल्यू है बैक ईएमएफ की वैल्यू वो टर्मिनल वोल्टेज वी के बराबर हो जाती है, और कभी ई की वैल्यू लेस देन वी हो जाती है। तो हमें पता है कि हम एक रेफरेंस वोल्टेज लेकर चलते हैं, हम फेजर डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। अब यहां पर तो यहाँ से <clears throat> अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये क्या हो गया ई वन, इसकी मैं बात करूँ तो ये क्या हो गया ई टू, और इसकी मैं बात करूँ तो ये क्या हो गया ई थ्री। हो गया नहीं हो गया? ठीक है। अब यहाँ से ये मेरा क्या हो जाएगा आई ए, और ये हो जाएगा मेरा, तो इसको अगर मैं तो ये जो एंगल होता है आपका, अगर आई ई वन की बात करें तो ई वन के लिए मेरा जो I one है, <clears throat> इस एंगल की अगर हम बात करें तो ये क्या हो गया मेरा डेल वन, और इस एंगल की अगर हम बात करें तो ये मेरा क्या हो गया डेल टू, और इस एंगल की जब हम बात करें तो ये मेरा क्या हो गया डेल थ्री। होगा नहीं होगा? तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे मेरे डेल की वैल्यू क्या है, del one is greater than del two is greater than del three, मतलब कि लोड एंगल, ये डेल क्या होता है मेरा लोड एंगल, मतलब लोड एंगल में जैसे जैसे मैं चेंजेस कर रहा हूं, क्या लोड एंगल में जैसे जैसे मैं चेंजेस कर रहा हूं तो मेरा जो ई है वो कभी तो क्या हो रहा है लेस देन बी, ई बराबर बी और ई ग्रेटर देन बी। होगा नहीं होगा? ये तीनों कंडीशन होंगी नहीं होंगी? और ये या हम इसको क्या बोल सकते हैं, या तो इस फॉर्म में या ई साइन डेल, आप इसको क्या बोल सकते हो, E sine del is less than V, E sine del is equal to V और E sine del is greater than V. तो डिपेंड आपका कौन सा है इस पे, डेल।
तो डेल की वैल्यू जैसे जैसे आपकी चेंजेस होती है तो ओवरऑल आपका जो ई है बैक ई एम एफ वो चेंजेस हो रहा है, क्योंकि डिपेंड किस पे कर रहा है, साइन डेल पर। हम देखते हैं कि ई साइन डेल जो है हम क्या लेके चलते हैं, कांस्टेंट लेकर चलते हैं, ठीक है। तब हम ये फेजर डायग्राम बनाते हैं, ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि जैसे जैसे मैं लोड एंगल को चेंज करता हूं तो लोड एंगल को जैसे जैसे मैं चेंज करूंगा तो मेरा जो बैक ई एम एफ होगा सिंक्रोनस मोटर का वो भी चेंजेस होगा। स्पीड पे कोई डिपेंड नहीं करता, स्पीड आपकी कांस्टेंट रहती है, लोड पे कोई डिपेंड नहीं करेगा। लोड एंगल पे आपका जो ई एम एफ है, कौन सा बैक ई एम एफ, वो डिपेंड करता है। तो आप भूल के भी option all of the above ना लगाएं, ठीक है। तो ये विशेषकर ध्यान रखें। हम क्या करते हैं, हम डीसी में पढ़ते हैं कि E is equal to N P phi Z upon sixty, ठीक है। तो हम क्या देखते हैं, हम देखते थे नहीं क्वेश्चन और हम क्या लगाते हैं, डायरेक्ट स्पीड। हम क्या करते हैं, या तो ऑल ऑफ the above लगाएंगे यहाँ पर या स्पीड, ठीक है। तो थोड़ा आप देखो सिंक्रोनस की अगर हम बात कर रहे हैं तो सिंक्रोनस में आप थोड़ा इस पे ध्यान दो लोड एंगल पर, ठीक है। सारे जो हमारे फेजर डायग्राम है वो इसी से बनते हैं और इसी से हम क्या निकालते हैं, अंडर एक्साइटेड और ओवर एक्साइटेड। तो ये जो है हमारा ये कंडीशन तो कौन सी हो जाती है हमारी, अंडर एक्साइटेड, और ये हमारी कंडीशन क्या हो जाती है, ओवर एक्साइटेड, ठीक है। ये सिंक्रोनस की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। सिंक्रोनस जो मशीन है उसमें the voltage regulation आपसे पूछा गया है कि जो वोल्टेज रेगुलेशन है ऑफ ए डीसी जनरेटर, किसके लिए, डीसी जनरेटर के लिए। दो चीज होती हैं आपकी, डीसी जनरेटर के लिए तो वोल्टेज रेगुलेशन होता है और मोटर के लिए होता है स्पीड रेगुलेशन, ठीक है। तो आपसे वोल्टेज रेगुलेशन पूछा गया है, मतलब किसकी बात कर रहा है यहाँ पर, जनरेटर की। आपसे अगर स्पीड रेगुलेशन पूछा जाता मतलब आपसे किसकी बात करता है ये, मोटर की। तो यहां पर आपसे पूछा क्या गया है, वोल्टेज रेगुलेशन, और वोल्टेज रेगुलेशन मतलब क्या है, डीसी जनरेटर। तो the voltage regulation of a DC generator at full load being zero, आपसे क्या पूछा गया है कि इन सब जो जनरेटर हमें दिए हुए हैं, ये जो जनरेटर हमें दिए गए हैं, चारों के चारों जो जनरेटर हैं, इन जनरेटर में हमें कौन सा ऐसा जनरेटर होगा जो कि वोल्टेज रेगुलेशन हमें क्या देगा, जीरो। बात समझ में आ रही है? तो इसके लिए अगर हम एक ग्राफ ड्रॉ करें तो ये होता है मेरा इजी और वी, और ये होता है मेरा आई ए और I R. और एट नो लोड पे हमने इसको क्या मान लिया, ई नॉट, और ये बेस मान लिया हमने किसका, ई नॉट का।
ठीक है। अब हम जब ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो हमारा कुछ इस तरह से आता है, ठीक है। एक आती है मेरी कुछ इस तरह से ग्राफ, एक मेरी जो ग्राफ है वो कुछ इस तरह से आती है, आती है नहीं आती, ठीक है। ये तो हमारी क्या होती है फ्लैट कंपाउंड, ये तो हमारी क्या होती है फ्लैट कंपाउंड, ये होती है हमारी अंडर कंपाउंड और ये हो जाती है हमारी कम्युलेटिव कंपाउंड। इसके बाद हमारी कौन सी आती है सेपरेटली, कौन सी आती है सेपरेटली एक्साइटेड। इसके बाद हमारी तो यहां से अगर हम, तो ये हो गई हमारी किसकी कम्युलेटिव कंपाउंड, ये हो गई हमारी अंडर कंपाउंड और ये हो गई हमारी सेपरेटली एक्साइटेड। एक आती है आपकी शंट की, और शंट में क्या होता है ब्रेक ओवर, और एक आती है आपकी डिफरेंशियल कंपाउंड की। क्या आती है एक आपकी डिफरेंशियल, थोड़ा इस तरह से ये होती है आपकी डिफरेंशियल की, ठीक है। और एक होती है आपकी किसकी सीरीज कंपाउंड, तो सीरीज कंपाउंड की किस तरह से होती है आपकी, ये हो गई सीरीज की, और एक हो जाती है आपकी ओवर कंपाउंड। मतलब ये आपका क्या हो गया फ्लैट कंपाउंड, ये हो गया आपका अंडर कंपाउंड, ठीक है, ये हो गया आपका कम्युलेटिव कंपाउंड, ये हो गया आपका <clears throat> सेपरेटली एक्साइटेड, ये हो गया आपका शंट, और ये हो गया आपका डिफरेंशियल, ये हो गया आपका ओवर, और ये हो गया आपका सीरीज। ये कुछ ग्राफ होते हैं हमारे, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करें कि सबसे अच्छा अगर हम देखें कि इन चारों में शंट जो है, शंट का जो है वो ग्राफ ये है, ठीक है। अगर हम बात करें डिफरेंशियल की तो डिफरेंशियल का ग्राफ कुछ इस तरह से है, ठीक है। और कम्युलेटिव कंपाउंड, कम्युलेटिव जो कंपाउंड है उसका ग्राफ कुछ इस तरह से है। तो कम्युलेटिव कंपाउंड में क्या होता है कि आपका सीरीज फ्लक्स जो है वो क्या होता है, ऐड। सीरीज फ्लक्स क्या होता है, ऐड। तो ये सीरीज फ्लक्स क्या करता है, आपके जितने भी वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं उनको क्या कर देता है, नेग्लेक्ट कर देता है या कंपनसेट कर देता है, जिसके कारण आपका ईएमएफ और टर्मिनल वोल्टेज दोनों क्या आ जाते हैं, equal. No load induce EMF और जो वोल्टेज है वो आपके क्या आ जाते हैं, इक्वल। इसलिए आपका सबसे बेस्ट वोल्टेज जो रेगुलेशन है वो आपका किसका होता है, कम्युलेटिव का। और सबसे पुअर की अगर हम बात करें तो वो किसका होगा, डिफरेंशियल। डिफरेंशियल का क्यों होगा, क्योंकि यहां पर क्या आता है, माइनस फाइव एस ई, क्या आता है, माइनस फाइव एस ई। तो माइनस फाइव एस ई आने के कारण इसका जो वोल्टेज रेगुलेशन है वो क्या हो जाता है, बिल्कुल पुअर हो जाता है। जबकि सबसे अच्छा अगर वोल्टेज रेगुलेशन की बात करें तो वो क्या हो जाए, कम्युलेटिव, क्योंकि हम माइनस फाइव एस ई तो ये कंपनसेट ना कर कर ये इंक्रीज करेगा, जिसके कारण कभी भी मेरा E is equal to V नहीं आएगा। तो आपका अगर वोल्टेज रेगुलेशन जीरो की बात करें तो सबसे बेस्ट कौन सा है मेरा, कम्युलेटिव कंपाउंड। इसलिए जो डिफरेंशियल कंपाउंड होता है इसको हम यूज किस में करते हैं, आर्क वेल्डिंग में। The size of the transformer core, आपसे क्या पूछा गया है, आपसे साइज पूछी गई है ट्रांसफार्मर कोर की। आपसे क्या पूछा गया है कि आपसे ट्रांसफार्मर जो कोर है उसकी साइज पूछी गई है। तो साइज जो होती है ट्रांसफार्मर कोर की वो किस किस पे डिपेंड करती है। तो अगर हम बात करें साइज की तो आपने ट्रांसफार्मर में देखा होगा एक तो के वी बाई एफ, ठीक है, वी बाई एफ जिसको हम बोलते हैं, तो K V A upon K V A two upon F two, ठीक है। तो यहां पे हम देख सकते हैं एफ और के वी में रिलेशन। और दूसरा हमने देखा था V one A one is equal to V two A two. तो यहाँ से क्या जाता है, V one upon A two is equal to V two upon A one. तो जो साइज होगी मेरी एरिया, यहाँ पर जो साइज होगी, और ये भी क्या है, केवीए रेटिंग है ये तो, ठीक है। तो अगर हम साइज की बात करें, साइज जो होगी ट्रांसफार्मर की हमारी, वो किस किस पे डिपेंड करेगी, यहाँ केवी रेटिंग डिपेंड कर रही है। केवी रेटिंग डिपेंड करने का मतलब क्या है, ऑटोमेटिकली उसकी साइज इंक्रीज होनी है, ठीक है। तो यहाँ डायरेक्टली मेरी क्या डिपेंड कर रही है, साइज। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि हमारी फ्रिक्वेंसी और फ्लक्स डेंसिटी दोनों पे हमारी डिपेंड कर रही है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, क्योंकि ये केवीए रेटिंग का मतलब क्या है, साइज ही इंक्रीज होगी। अगर केवीए इंक्रीज हो गया तो साइज क्या हो गई, इंक्रीज। तो ये डिपेंड किस पे है, फ्रीक्वेंसी पर, ठीक है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि जो साइज होती है ट्रांसफार्मर कोर की वो डिपेंड होती है फ्रीक्वेंसी और as well as flux density. Slip जो रिंग होती है आपकी, उनका वो किस मटेरियल से बनाया जाता है। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि जो स्लिप रिंग है आर यूजुअली मेड ऑफ, तो किससे बनाए जाते हैं हम स्लिप रिंग, कार्बन और ग्रेफाइट से, ठीक है। तो आपकी जो स्लिप रिंग होती हैं वो कार्बन और ग्रेफाइट से बनाई जाती है। In a three phase induction motor the number of pole in the rotor winding is always. आपसे क्या पूछा गया है कि आपके जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर है उसमें नंबर ऑफ जो पोल होते हैं रोटर वाइंडिंग के, ठीक है, रोटर वाइंडिंग के जो नंबर ऑफ पोल होते हैं वो इक्वल होने चाहिए या जीरो होने चाहिए या ग्रेटर देन होना चाहिए स्टेटर पोल से या फिर लेस देन होने चाहिए पोल से, ठीक है। तो आपने पढ़ा होगा कि हमारे जो नंबर ऑफ पोल होते हैं वो इक्वल होते हैं किसके, number of pole in stator के, ठीक है। अगर इक्वल नहीं होंगे तो उनमें मैग्नेटिक लॉकिंग नहीं होगी, ठीक है, सॉरी उनमें मैग्नेटिक लॉकिंग हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए in a three phase induction motor the number of pole in the rotor winding is always equal to the number of pole in the stator. ये कंडीशन आपकी फुलफिल होनी चाहिए। If the starting torque of a three-phase induction motor is T starting for DOL starting, that for star delta transformer of the same motor. अगर हम स्टार डेल्टा की बात करें तो स्टार डेल्टा की अगर हम बात करें तो हमारा क्या आता है, T starting upon T full load is equal to one by three, क्या होता है, X square I starting upon I full load. और यहाँ पे ये तो किसके लिए होता है, स्टार डेल्टा के लिए, और T starting upon T full load is equal to X square I starting upon I full load, ये किसके लिए होता है, डी ओ एल के लिए।
ठीक है, तो आपसे क्या पूछा गया है? स्टार डेल्टा के लिए। तो स्टार डेल्टा के लिए जो टी स्टार्टिंग होगा वो क्या हो जाएगा? टी स्टार्टिंग बाई थ्री होगा नहीं होगा? यहाँ से अगर मैं दोनों में रिलेशन निकालूं तो यहाँ से क्या रिलेशन निकलेगा मेरा, यहाँ से क्या रिलेशन निकलेगा, यहाँ से ये रिलेशन निकलेगा कि जो मेरा डीओएल के लिए अगर मेरा स्टार्टिंग टॉर्क टी स्टार्टिंग है तो स्टार डेल्टा के लिए जो टी स्टार्टिंग होगा वो क्या हो जाएगा, बाई थ्री होगा नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ से आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा कि स्टार डेल्टा जो स्टार्टिंग है उसके लिए जो टी स्टार्टिंग होगा वो बाई थ्री हो जाएगा as compare to direct load starting. In a single phase induction motor at start the two revolving field. आपसे क्या पूछा गया है कि आपकी दो फील्ड थ्योरी होती हैं, एक तो होती है डबल, एक तो आपकी होती है डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी और एक होती है आपकी cross revolving field theory. Double revolving जो फील्ड थ्योरी है इससे तो मेरी क्या होता है, ये किसके बारे में बताती है, ये बताती है it's so that single phase induction motor not self start. क्या है कि जो डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी है वो तो किसके बारे में बताती है, नॉट सेल्फ स्टार्ट के बारे में, और ये किसके काम आती है, स्टार्ट करती है। ठीक है, it use for starting the starting the induction motor. कौन सी, सिंगल फेज। तो सिंगल फेज जो इंडक्शन मोटर है उनको स्टार्ट करने के लिए हम कौन सी फील्ड थ्योरी यूज करते हैं, क्रॉस रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी। और हमारी जो इंडक्शन मोटर है वो सेल्फ स्टार्ट नहीं होती हैं या स्टार्ट नहीं हो पाती हैं, क्यों, डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी।
ठीक है, तो डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी में तो मेरे टॉर्क क्या होते हैं, अपोजिट हो लगते हैं, और क्रॉस रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी में हम एक ऐसा फोर्स जनरेट करते हैं, एक ऐसा टॉर्क जनरेट करते हैं कि मोटर मेरी उसी डायरेक्शन में घूमती है जिस डायरेक्शन में मैंने फोर्स अप्लाई किया है। तो आपसे ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी और क्रॉस रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी। तो डबल रिवॉल्विंग जो फील्ड थ्योरी है वो तो हमें बताती है कि हमारी इंडक्शन मोटर जो है सिंगल फेज वो स्टार्ट नहीं हो पाती हैं, उसका रीजन बताती है क्यों नहीं हो पाती हैं। और जबकि उनको स्टार्ट करने के लिए हम जो फील्ड थ्योरी यूज करते हैं वो कौन सी है, क्रॉस रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि जो डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी होती है आपकी, उसमें आपकी single phase motor at starting condition में कैसे रहती है। आपको पता है अगर डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी की बात हो गई तो सिंपली मेरी जो इंडक्शन मोटर होगी सिंगल फेज जो इंडक्शन मोटर है वो स्टार्ट तो होने से रही। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, unequal torque in the rotor conductor, ये होगा नहीं। ठीक है, no torque in the rotor conductor, equal and opposite torque in the rotor conductor. तभी तो मेरी डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी ये बताती है कि हमारी इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग नहीं होती, मतलब स्टार्ट नहीं होती है, सेल्फ स्टार्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, equal and opposite torque in the rotor conductor. अब हमारा है which of the following motor is usually used in household. Household जो रेफ्रिजरेटर होते हैं, सिंपली सी बात है कि हमारी जो हाउस, हाउस में जो भी चीज काम आ रही है वहां पर मेनली हम कौन सी यूज करते हैं, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। सबसे ज्यादा जो आपकी घरों में यूज होती हैं मोटर हैं वो कौन सी होती हैं, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। 90% यही यूज होती हैं आपके घरों में। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप देखो आपसे किसी एक special single phase induction motor का नाम नहीं लिया है, उसने डायरेक्टली आपको क्या दे दिया, single phase induction motor. Option देखो आपने देखो कि DC shunt motor, DC series motor, single phase induction motor और रिलक्टेंस मोटर। तो आपको डायरेक्टली ये देखना है हाउस होल्ड रेफ्रिजरेटर की बात हो रही है, इसलिए मेरा डायरेक्टली क्या आ जाएगा, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, क्योंकि सिंगल फेज इंडक्शन मोटर आपकी 90% किसमें होती है यूज, घरों में। ठीक है, the rotor slot are slightly skew, skewed in squirrel cage induction motor. किस तरह से करते हैं हम, कुछ इसी तरह से होता है हमारा। यहाँ पर हमारी क्या रहती है, एंड रिंग सॉर्ट, इस तरह से। और फिर हम किस तरह से इंक्लाइन में लगाते हैं इनको हम, इस तरह से मेरी क्या रहती है, ये रोटर स्क्यूड रहती हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, कॉपर वार है, ठीक है। ये हमारे क्या है, रोटर कंडक्टर है, ठीक है। ये हमारी एंड रिंग से क्या कर रखी है हमने, सॉल्ट, ठीक है। ये मेरा रोटर है जिसको हमने एंड रिंग से क्या कर रखा है, सॉल्ट। और ये कुछ इस तरह से इंक्लाइंड रहती है, जिसके कारण इनमें लॉकिंग टेंडेंसी और मैग्नेटिक हम, उनकी जो टेंडेंसी है वो क्या हो जाए, रिड्यूस। इसलिए हम क्या करते हैं, इनको स्लाइटली स्क्यूड, मतलब इनको इंक्लाइन करके रखते हैं, ठीक है। एक दूसरे क्या रहती हैं ये इंक्लाइन, ये नहीं बिल्कुल पैरेलल में, ये थोड़ा इंक्लाइन में रहती हैं, जिसके कारण हमारी जो मैग्नेटिक लॉकिंग है और हमिंग है वो क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है।
The type of DC generator, आपसे क्या पूछा गया है कि एक आपसे टाइप पूछी गई है डीसी जनरेटर की जिसका यूज हम किसमें करते हैं, आर्क वेल्डिंग में। ठीक है, तो डीसी जनरेटर की अगर हम बात करें, आर्क वेल्डिंग की अगर हम बात करें तो आर्क वेल्डिंग के लिए हमें क्या चाहिए, तो आर्क वेल्डिंग के लिए <coughs> अगर हम बात करें तो कौन सा होता है हमारा डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। क्यों? क्योंकि इसकी जो <coughs> फॉल इन पोटेंशियल, मतलब कि इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो कैसी होती है, एक साथ ये क्या करता है, डिक्रीज होती है इसकी जो पोटें-, जो वोल्टेज ड्रॉप है वो एक साथ क्या होता है इसका फॉल होता है, क्योंकि इसमें क्या आता है माइनस फाइव एस ई। ठीक है, तो माइनस फाइव एस ई होने के कारण इसका जो पोटेंशियल होता है वो एक साथ क्या होता है, डिक्रीज। ठीक है, ये हो जाता है यहाँ पर इजी और वी, और ये हो जाता है यहाँ पर आई ए एंड I L. ये हमने देखा था डिफरेंशियल का। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है इसका सैचुरेशन, और इसलिए इसका यूज हम किसमें करते हैं, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर में। तो डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर में यूज करने का रीजन क्या है, fall in, fall in potential. ठीक है, और इसमें हमें जो आर्क वेल्डिंग है इसमें हमें क्या चाहिए, हाई करंट। क्या चाहिए हमें, हाई करंट। ठीक है, तो इसलिए आपकी जो जनरेटर होती है वो डिफरेंशियल कंपाउंड जो जनरेटर है उसका यूज हम किसमें करते हैं, इसका आर्क वेल्डिंग में। ठीक है, which one of the following motor can work satisfactory on both AC and DC। आपसे पूछा गया है कि ऐसी कौन सी मोटर होती है आपकी जो कि एसी और डीसी पर काम करती है। ठीक है, तो एसी और डीसी पे एक तो हमारी कौन सी आती है, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल होती है नहीं होती। तो यहाँ यूनिवर्सल मोटर तो होगी क्या, यूनिवर्सल तो नहीं होगी, क्योंकि यूनिवर्सल हमारी एसी पे भी काम करती है और डीसी पर, लेकिन ऑप्शन में क्या यूनिवर्सल है, नहीं है। इंडक्शन मोटर की बात करें तो इंडक्शन मोटर ओनली एसी पे काम करता है, सिंक्रोनस मोटर भी नहीं करता, शंट भी नहीं, सीरीज, सीरीज में आपकी न पड़ा होगा एक तो एसी सीरीज मोटर और एक आप पढ़ते हो डीसी में डीसी सीरीज मोटर। तो डीसी जो सीरीज मोटर है उसी में हम क्या कर देते हैं, एसी सप्लाई लगा देते हैं और वही हमारी कैसे काम करती है, एसी सीरीज मोटर की तरह। तो इस तरह से आज हमारे जो BCTQ के अंतर्गत जो प्रोग्राम था जिसके अंतर्गत हमने क्वेश्चन करे हैं वो आज यहीं पे समाप्त होते हैं। नेक्स्ट हमारी जो पार्ट होगा वो इसी का होगा, मशीन का। Thank you all of you.